जैहिन साथियो, वेलकम टू सेल्प स्टेडी क्लासेश वे सुमिज जैन यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तो आज की कक्षा में हम बाल बेकास को पढ़ने बाले हैं और इंस्टोग्राम से ज्ढ़ना है सुमिज जैन सेल्प स्टेडी क्लासेश वीर्सफ नंबर दिया है तो कोई भी डॉट आफ किलियर कर सकते हैं ठीक ہے फेस बुक से आप जढ़ सकते हैं सुमिज जैन ट्विटर चोक पसे ज़र सकते हैं समिज जैन दो नमबर ऐसे सभी इसके पाट आएंगे तो सभी लोग इसी प्रकार से जुड़े रहेंगे और सबस्क्राइब करके बेल आइकन को आपको ज़रूर दबाना है तो दोस्टों स्टार्ट करेंगे आज का पहला प्रस्ण सबसे पहला प्रशन है कि कोई बस तुक क्या है और हम उसके साथ कैसे बिवहार करते हैं इस विशाय में उससे जोड़े मानसिक प्रिती रूप या बिचार को क्या कहा जाता है थीक है बिकल्प एक है निर्मान, नेटवर्क, इसकीमा या फिर सरचना तो चार बिकल्पों में से एक कचैन आपको करना है तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा दोस्तों, इसकीमा इसकीमा यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका तेन है वो सही हो जागा कोई वस्तू क्या है और हम उसके साथ कैसे बिवहार करते हैं इस विसाय में उससे जुड़े मानसिक प्रिति रूप या विचार को कहा जाता है इसकीमा ठीक है अंगला कॉस्चन देख लेते हैं तो प्रगती सील सिक्छा की जनक कौन मान जाते हैं जान डीवी फ्रावेल जीन प्याजे या फिर इनमैंसे कोई नहीं प्रगती सील सिक्षा की जनक आपको बताना है प्रश्न किरमान के दो को आंसर तब आपका बिल्कुँ सही आंसर आया है जान डीवी यानि कि जो बिकल्प नमबर एक है वो सही हो जाएगा प्रगती सील सिख्चा के जनक कौन है जान डीवी साथ एक नमबर राइट हो जाएगा ठीक है अंगला कॉस्चन देख लेते हैं प्याजे ने छमताओं और योगताओं को क्या नाम दिया है इसकीमा आत्मसाथ करण एहम के अंद्रभाव या इनमें से कोई नहीं तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इसकीमा इसकीमा यानि कि जो बिकल्प नमर एक है वो बिल्कुल सही हो जाएगा प्याजे ने छमताओं और योगताओं को क्या नाम दिया है तो क्या नाम दिया है इसकीमा इसकीमा यानि जो बिकल्प नमर एक है वो बिल जुड़ी हुई है, खालिस्तान बुद्धी मता तीब्रतर विकास से जुड़ी हुई है, मंद बुद्धी, मध्यम बुद्धी, उच्ifice बुद्धी या फिर इदमें से कोई नहीं तब आपका बिलकुर सही आंसर हो जाएगा उच्च बुद्धी यानि कि वेकल्प नमबर जो तीन है वो सही हो जाएगा है ना उच्च बुद्धी मता तीब रतर विकास से जुड़ी हुई है ठीक है प्रश्ण कर्मांक 4 का आपका विकल्प नमबर जो 3 है वो बिल्कुल सही यहां पर हो जाएगा अंगला कॉस्चन देख लेते हैं दोस्तों अधिगम सिद्दांत माता पिता की भूमिका को उनके बच्चे के जो है विकास में कैसे चिन्नित करते हैं प्रश्ण कर्मांक 5 का उत्तर हमें लिखना है या पर तब आपका विल्कु सही आंसर क्या होगा प्रिसीखषकों के रूप में यानि एक नंबर जो है विल्कुर सही हो जागा ठीक है अधियम सिद्धान्त माता पिता की भूमिका को उनके बच्चे के विकास में कैसे चिन्नित करते हैं तो वो करते हैं प्रिशीक्षकों की रूप में एक नम्मर आपका विल्कु सही है अंगला है एक समूग के समाजमिती विसलेशन का उपयोग एक समूग के समाजमिती विसलेशन का उपयोग व्यक्ति को खालीस्तान विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है तो किस विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है प्रेक्छन, वस्तुनिस्ट, व्यक्तिनिस्ट या इन मैंसे कोई नहीं एक समुव के समाजमिती बिसलेशना का उपयोग बेक्तित्त को विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा क्या वस्तुनिस्ट विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका 2 है वो विल्कुश सही होगा अंगला question देख लेते हैं चात्रों के अधियम के परिणाम के बिसाय में आकलन को खालिस्तान मूल्यांकन की रूप में माना जाता है बैँचमारक मूल्यांकन, निदान, रचनात्मक मूल्यांकन या इन में से कोई नहीं चात्रों के अधियम के परिणाम के बिसाय में आकलन को खालिस्तान मूल्यांकन की रूप में जाना जाता है तब परश्न किरवांग साथ का आपका विल्कुश सही अंसर होगा निदान मूल्यांकन आकलन को निदान मूल्यांकन के रूप में जाना जाता है यानि कि जो विकल्प नमबर आपका 2 है वो विल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर अंगला क्वेस्चन है दोस्तो निम्न निम्न में से कौन वाह प्रेडा का उधारन नहीं है जब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा जुनून यानि कि बिकल्प यह तीन है वो बिल्कुल सही वाह परेडा का उधारन नहीं है यह वाह परेडा के उधारन जब कि जुनून नहीं है अंगला क्वेस्चन देख लेते हैं निम्न मैसे कौन सा सिद्दांत इस समझ को संदर्वित करता है कि वस्तुएं तब भी मौजूद रहती हैं जब उन्हें देखा या अनुभव नहीं किया जा सकता तो आपको बताना है कौन सा सिद्दांत इस समझ को संदर्वित करता है मन का सिद्दान्त, जीववाद का सिद्दान्त, वस्तु इस्थायत्तो का सिद्दान्त या इनमेसी नहीं तब आपका बिल्कुर सही आंसर होगा वस्तु इस्थायत्तो का सिद्दान्त जो है इस समझ को संदर्वित करता है कि वस्तुएं तब भी मौजूद रहती हैं जब उन्हें देखा या अनुभाव नहीं किया जा सकता एक आई का सिद्दान्त है वस्तु इस्तायत यानि जो विकल्प नमर आपका तीन है वो विल्कुर सही होगा ठीक है अंगला क्वस्चन देको थांडाई के प्रेतने वंतुर्टी सिद्दान्त ने खाली स्तान के महत पर जोड़ दिया है तो कौन से महत पर दिया है थांडाई इवांटरटि के सिद्तांद ने किस पर महत्तु दिया है प्रेणा पर दिया है और उस्कार पर दिया है प्रसंसा पर yawän आप दंड पर पर डिजाइन आधारत अनुसंधान भी दी या सन्योजक्ता का सिद्दान्थ दंड और प्रोसाहन के घटक हैं तो कौन है प्रश्निक्रमांक 10 तो आपका बिल्कुँ सही आंसर क्या हो जाएगा बियोहारबाद सिद्दान्थ बियोहारबाद यानी जो बिकल्फ नमबर एक है वो बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है दंड और प्रोसाहन का खालिस्तान के घटक हैं तो किसके घटक हैं बियोहारबाद सिद्दान्थ का एक नमबर आपका बिल्कु सही है अंगला क्वेस्चन देखते हैं समान लिंग मित्रता खालीस्तान के द्वारा प्रवलित होती है किसके द्वारा होती है प्रारंबिक बच्पन प्रारंबिक के सोरा वस्ता माद्ध बच्पन या फिर मद्ध के सोरा वस्ता समान लिंग मित्रता खालीस्तान के द्वारा प्रवलित होती है तो प्रश्न क्रमा के ग्यारा का आपका उत्तर हो जाएगा प्रारंभिक के सोरा वस्था यानि कि जो टू नम्मर है वो विल्कुँ सही है ठीक है समान लिंग मित्रता प्रारंभिक के सोरा वस्था के द्वारा प्रवले तो होती है अंगला question देख लेते हैं किसी भी परिस्तिती में समायुजित होने वाले बच्चों के लचीलेपन को खालीस्तान के रूप में जाना जाता है किसी भी परिस्तिती में समायुजित होने वाले वच्चों के लचीलेपन को किस रूप में जाना जाता है द्रनता की रूप में, वांचनियता की रूप में, अच्छमता की रूप में या फिर धलन सीलता की रूप में किसी भी परस्तिती में समायुजित होने वाले बच्चों को किस रूप में जाना जाता है तो प्रश्न किर्मा की जो वारा है और इसका उत्तर हो जाएगा धलन सीलता धलन सीलता यानि जो चार नम्मर है वो चार नम्मर यहाँ पर बिल्कुँ सही होगा ठीक है अंगला क्वेस्चन रेको किसी बच्चे की ब्रद्धी और विकास का अध्यन करने का सर्वोत्तम तरीका है तो क्या है बच्चे की ब्रद्धी और विकास का तुलनातमक बिदी है विकास आतमक बिदी है शांक की बिदी है या फिर मनो विशलेशनातमक बिदी है ब्रद्धी जो बिदी है वो कौनसी है रश्निक्रमांग 13 तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा बिकासातमक बिदी बिकासातमक यानि कि जो टू नंबर है वो बिल्कु सही हो जाएगा सरवोत्तम जो तरीका है वो कौनसा है बिकासातमक बिदी अंगला कोस्चन देख लेंगे दोश्तों आवसकताओं का पदानुक्रम प्रेणा का एक महत्पूर्ण परिपेक्ष है जिसे इनके द्वारा पृति पादित किया गया आपको बताना है आवसकताओं का पदानुक्रम प्रेणा का एक महत्पूर्ण परिपेक्ष है जिसे किसक के द्वारा पृतिपादित किया गया प्रश्निक रमांग 14 तब आपका बिलकुछ सही आंसर क्या हुजएगा मासलों के द्वारा पृतिपादित किया गया ठीक है बिकल्प नंबर जो 1 है वो सही हो जाएगा अंगला दोस्तों निव्ण मैंसी कौन सी कार्विधी हमें जानका जितन या फिर संग्यान कौनसी कारविधी हमें जानकारी को मानने करने में मदद करती है प्रश्निक्रमांग 15 तो आपका बिल्कुछ सही आंसर होगा दोस्तो मूल्यांकन मूल्यांकन ऐसी कारविधी है जो हमें जानकारी को मानने करने में मदद करती है मूल्यांकन ठीक है एक नमबर आपका सही होगा अंगला क्वेस्चन है दोस्तों बाल के अंदर सिक्षा में बच्चों को जो सीखना चाहिए बहनिमना अनुसार आंकना चाहिए गतिविदियों के माध्यम से उनके परिच्छा परिणामों के अंकों से बच्चे की योगता रुची और पिछले अनु प्रश्निक्रमांग सोला तब आपका बिल्कुछ सही आंसर क्या होगा विकल्प नमबर तीन बच्चे की योगता रुची छमता और पिछली अनुगाउ के अनुसार जो है आतना चाहिए तीन नमबर आपका यहां पर बिल्कुछ सही होगा अंगला क्वेस्चन देखो बाल के अंदर सिक्चा में आमतोर पर निम्न सामिल होता है क्या होता है तुरंतिया मौके पर मूल्यांकन कोई मूल्यांकन नहीं अधिक योगातमक मूल्यांकन या फिर अधिक रचनातमक मूल्यांकन बाल के अंदर सिक्चा में आमतोर पर निम्न सामिल होता है तब आपका बिल्कुछ सही आंसर आया है अधिक रचनातमक मूल्यांकन यानि जो बिकल्प नमबर आपका चार है वो सही हो जाएगा बाल के अंदर सिक्षा में आम तोर पर क्या सामिल होता है अधिक रचनातमक मूल्यांकन चार नमबर ठीक है अंगला question देख लेते हैं सब्द सामंजस किस से संबंदे थै व्यक्तित्तो से, मनोबृती से, बुद्धी से या फिर प्रिणा से सब्द सामंजस किस से संबंदे थै तब आपका प्रश्ने किरवां का ठारा का बिल्कुष सई आंसर होगा व्यक्तित्तों से संबन्देत है, ठीक है, सब्द सामंजस किसे संबन्देत है, व्यक्तित्तों से, अंगला question देखो, मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी यानि steps कान के खालिस्तान होती है, कान के अंदर, कान के वीच में, वाहर या इनमे से कोई नहीं, मानव सरीर में सबसे छ तो आपका विल्कुछ सही आंसर होगा दोस्तों वीच में, कान के कहाँ पर होती है, वीच में यानि टू नंबर विल्कुछ सही हो जाएगा. अंगला question देखो बुद्धी मता और परियावरन, बुद्धी मता खालीस्तान और परियावरन दोनों का एक उत्पात है, संस्कृति का, शमुदाय का, आनुवानसिक्ता या फिर समाज का, बुद्धी मता खालीस्तान और परियावरन दोनों का एक उत्पात है, किसका उत्पा बुद्धी मता खाली इस्तान और परियावन दोनों का उत्पाद है तो किसका बुद्धी मता अनुवान सिकता और परियावन दोनों का उत्पाद है ठीक है तो यहां पर हमने 20 प्रशन देखे दोस्तों अब आपको जो है एक प्रशन बताना है कौनसा प्रयास एवं में बताना है और वीडियो को सभी लोग लाइक करेंगे और 20 प्रशने में ऐसे आपने कितने प्रशन सही किये हैं जदी-जदी से इमांदारी से सभी लोग कमेंट में लखें फटा-पट से इस प्रकार के जो आपकी सीरेज है पुंदरंतर चलेगी और पार्ट में चलेगी प पार्ट एक पार्ट टू ठीक है 20 प्रशन पर हर वीडियो में हम चर्चा करेंगे MPTET ग्रेट तीन वालों के लिए रीट वालों के लिए CTET वालों के लिए और जो भी टेट से संबंदेत हैं जहां भी वाल विकास मनुविज्ञान पूछा जाता है ठीक है और Self-Study Classes विस स सुमिज्जेन सर्च करना है ट्विटर पर भी सुमिज्जेन और Self-Study Classes विस सुमिज्जेन इस चैनल पर आपके लिक करेंगे तो उपर चैनल खुलेगा और प्लेलिस्ट सामने आएगी तो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट अलग-अलग बनी है परयावण की वाल विकास की है सारी की सारी ठीक है टेलिग्राम ग्रोप से अवस्त जुड़ना है सेर्च करना है IAS Study Trip और Join हो जाना है ठीक है बहुत बढ़िया सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी दबाना है ठीक है वीडियो कैसा लगा जल्दी जल्दी से बताना है कमेंट में और अपने मित्रों तक सबी के लिए सी।